Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS। देखो बच्चों, आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ। ये कह रहे हैं यहाँ पर तुम्हारे पास एक स्टूडेंट टीचर रेशियो गिवन है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये कह रहे हैं यहाँ पे नंबर ऑफ स्टेट्स है, उनका जो रेशियो वो है, ठीक, सही है, आगे समझ। तो मैंने क्या करा है, इस पे यहाँ पर एक जो है टेबल प्लॉट कर ली इस तरीके से। अब तुम्हें मीन और मोड दोनों निकालने हैं, तो सबसे पहले हम लोग मोड ही निकालते हैं, ठीक है। तो देखो बच्चों, मोड का हमको फॉर्मूला पता है। मोड क्या होता है, L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into H. अब देखो ये सारे टर्म्स क्या हैं, ठीक है। तो देखो एल क्या होता है बच्चों, इसमें देखो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कहाँ पर है बच्चों, सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी तुम्हारी टेन है, तो इसका मतलब हमारी मॉडल क्लास ये वाली हो जाएगी, ठीक है, क्लियर है। इसको तुम ले लो अपना एफ वन, इससे एक ऊपर वाली एफ ज़ीरो, आगे वाली एफ टू, तीनों वैल्यूज़ आ गई। यहाँ देखो जो इसका लोअर लिमिट होता है दैट is your L, ठीक। तो यहाँ पर जो एल हो जाएगी बच्चों वो हो जाएगा थर्टी, क्लियर। एच देखो, एच क्या होता है, upper limit minus lower limit, twenty minus fifteen कितना हो जाएगा, पाँच, ठीक। आगे तुम्हारे पास सारी चीज़ें। चलो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पर बच्चों एल क्या है, थर्टी प्लस एफ वन क्या है, F one is ten minus F zero is nine divided by two into F one is ten minus F zero is nine minus F two is three into H. H क्या है हमारे पास पाँच, ठीक है। तो ये हो जाएगा thirty plus this is one, right, ठीक। फिर ये आ जाएगा divided by twenty minus twelve into five, this is thirty plus five upon, ये हो जाएगा वन इंटू फाइव फाइव, ये हो जाएगा एट, ठीक है, क्लियर। तुम इसको डिवाइड करो तो यहाँ पे क्या मिलेगा तुम्हें, तुम फाइव को डिवाइड करो एट से तो you'll get the answer as zero point six two. तो यहाँ पे मोड आ जाएगा थर्टी पॉइंट सिक्स टू, ठीक है, क्लियर है। अब क्या करना है तुमको, मीडियन निकालनी है। मोड आ गया, मीडियन देखो, मीडियन के लिए क्या करोगे, मीडियन हम निकालेंगे स्टेप डेविएशन मेथड से, ठीक है। तो मैंने क्या करा, सबसे पहले मैंने मिड पॉइंट निकालना, निकाल लूँगी एक्स आई, ठीक है। क्या होता है, upper limit plus lower limit divide by two, fifteen plus twenty is thirty five by two, यहाँ पर कितना हो जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव। इसमें देखो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव ये हो जाएगा तुम्हारे पास फोर्टी फाइव बाई टू, कितना हो जाएगा मतलब ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। सबको ऐसे निकालने की ज़रूरत नहीं, दोनों में डिफरेंस देखो पाँच का है, तो अब मैं पाँच ऐड करती चली जाऊंगी, देखो मेरा आता रहेगा अगली अगली वैल्यू। ट्वेंटी सेवन में फाइव ऐड करो थर्टी टू पॉइंट फाइव, फिर अगेन फाइव ऐड करो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, फिर से फाइव ऐड करो फोर्टी टू पॉइंट फाइव, फिर फाइव ऐड करो forty seven point five, five add करो फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, ठीक है, आसानी से हुआ। अब निकालो डी आई क्या होती है, X I minus A. A क्या होता है बच्चों, तुम्हारा एज्यूम्ड वैल्यू होती है। तो देखो यहाँ पर जो बीच की वैल्यू है one two three four five six seven eight है, आठ में से तो मतलब बीच का ये पड़ रहा है, कुछ भी ले सकते हो ए। तो मैंने ए तुम्हारा यहाँ पर ये ले लिया, this is your assumed mean.
ठीक है, क्लियर है। अब तुम्हें क्या करना है, डी आई की वैल्यू निकालनी है, एक्स आई माइनस ए, मतलब seventeen point five minus thirty two point five. तो कैसे निकालोगे ज़रा देखो, seventeen point five minus thirty two point five, ये कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस फिफ्टीन। ठीक है, माइनस फिफ्टीन आया, चलो यहाँ माइनस फिफ्टीन लिख देते हैं। अगला देखो twenty two point five minus thirty two point five कितना आ जाएगा, माइनस टेन। अगला देखो twenty seven point five minus thirty two point five ये आएगा minus five, thirty two point five minus thirty two point five ये आएगा जीरो। ऐसे चेक कर लो, अगर ये तुम्हारा जीरो आ रहा है इसका मतलब तुम सही जा रहे हो। ठीक है, thirty seven point five minus thirty two point five ये कितना आ जाएगा बच्चों तुम्हारे पास, five. Forty two point five minus thirty two point five आ जाएगा ten, forty seven point five minus thirty two point five आ जाएगा fifteen, fifty two point five minus thirty two point five आ जाएगा ट्वेंटी। ठीक है, सही चल रहा है। अब देखो बच्चों, अब क्या करेंगे, हम निकालेंगे you I. You आई क्या होता है, D I upon H. H क्या था तुम्हारा फाइव, मतलब माइनस फिफ्टीन अपॉन फाइव कितना हो जाएगा, minus three, minus ten upon five minus two. इसको चेक ना भी करो तो तुम सीधा कैसे कर सकते हो, माइनस थ्री असेंडिंग में चलो, minus two minus one zero one two three four. ठीक है, अब आ जाओ F I U I. What is your F I, ये वाला कॉलम और यू आई है ये वाला कॉलम, मतलब इन दोनों कॉलम को तुम्हें मल्टीप्लाई करना है। Three minus three minus nine, four two ज़ार एट माइनस का nine minus nine, ten zero ज़ार zero, three one ज़ार थ्री, ज़ीरो टू ज़ार ज़ीरो, ज़ीरो थ्री ज़ार ज़ीरो, फोर टू ज़ार एट। अब निकालो तुम summation F I U I, सबको ऐड कर दो, minus nine minus sixteen minus nine plus three और एट हो जाएगा तुम्हारा ग्यारह, इलेवन, ये कितना निकल के आएगा माइनस ट्वेंटी थ्री। ठीक है, और समेशन एफ आई ये कितना आ जाएगा बच्चों, इन सबको ज़रा सा ऐड करो तो यहाँ पर आपके पास ये आ जाएगा निकल कर थर्टी फाइव। ठीक है, सही है। चलो अब तुम्हारे पास वैल्यूज़ आ गई हैं। मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, A plus summation F I U I divided by summation F I into H. A कितना है बच्चों यहाँ पर तुम्हारा thirty two point five, F I U I is minus twenty three, summation F I is thirty five into H is five, seven five ज़ा थर्टी फाइव। ठीक है, सही जा रहा है। चलो अब तुम ज़रा सा ट्वेंटी थ्री को सेवन से डिवाइड करो तो फिर देखो क्या आ रहा है। हम सेवन से करते हैं तो देखो सेवन टू ज़ार फोर्टीन, ठीक है, तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट थ्री है ना, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन, डेसिमल लगाओ, बचेगा टू, ये आ जाएगा तुम्हारे पास टू नाइन, ठीक, सही है। थ्री पॉइंट टू नाइन आएगा अगर हम इसे सेवन से डिवाइड करेंगे अपने ट्वेंटी थ्री को, राइट। अब thirty two point five minus three point two nine कितना आ जाएगा बच्चों, this will come out to be point two one, ये कितना आ जाएगा नाइन टू, ठीक है, क्लियर है। This is your mean. I hope अच्छे से समझ में आया होगा। अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर फाइव पर। देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहे हैं तो आपके पास कुछ रन है, ये नंबर ऑफ बैट्समैन है कि इतने रन किस कितने कितने बैट्समैन ने बनाए, इसका तुम्हें मोड निकालना है, ठीक है बच्चों। तो देखो बच्चों क्या करेंगे हम, मैंने रन ऐसी टेबल बना दी है, run scored and this is your number of batsman, ये तुम्हारा फ्रीक्वेंसी हो गई, ठीक है, क्लियर है। अब तुम ये देखो बच्चों यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो फ्रीक्वेंसी है वो अट्ठारह एटीन है, तो ये क्या हो जाएगी तुम्हारी, this will be your modal class, ठीक है। इसको तुम लिख लो बच्चों एफ वन, इससे पहले वाला हो जाता है एफ ज़ीरो, इसके बाद वाला हो जाता है एफ टू, तो एफ ज़ीरो फोर आ गया, एफ वन एटीन आ गया, एफ टू नाइन आ गया, ठीक है। अब बच्चों देखो फॉर्मूला क्या होता है मोड का, मोड का फॉर्मूला है L plus F one minus F zero, सब बच्चों को याद होना चाहिए, two into F one minus F zero minus F two into H, ये फॉर्मूला है। अब तुम्हारे पास बच्चों एल की वैल्यू क्या होती है, इसका जो लोअर लिमिट होती है that is your L, जो तुम्हारी मॉडल क्लास है उसकी lower limit is your L, तो ये हो जाएगी five four thousand plus F one is eighteen minus F zero is four divided by two into eighteen minus four minus nine, H कितनी है बच्चों, upper limit minus lower limit, four thousand minus three thousand बताओ हज़ार, ठीक है, ये हो जाएगा four thousand plus this is fourteen divided by thirty six minus thirteen into one thousand, ठीक है, क्लियर है। चलो अब देखो ये आ जाएगा four thousand plus fourteen upon, दोनों को सब्ट्रैक्ट करो तो ये आ जाएगा twenty three into one thousand, तो वन थाउजेंड यहीं ले लो, ठीक है। Fourteen into one thousand is fourteen thousand, इसको डिवाइड करेंगे हम जब फोर्टीन ट्वेंटी थ्री से फोर्टीन थाउजेंड को, तो तुम्हारे पास ये कितना आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा तुम्हारे पास, करके देखना ज़रा से, ये जाएगा सिक्स ज़ीरो, ठीक है, सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, फिर आ जाएगा एट पॉइंट सिक्स नाइन, ठीक है, सही है। तो this is point six nine, ठीक है, क्लियर है। अब इनको ऐड कर दो तो ये हो जाएगा four six zero eight point six nine. तुम अगर चाहो तो इस मोड को क्या लिख सकते हो, राउंड ऑफ करके ऐसे भी छोड़ना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज सिक्स नाइन तुम्हारा सेवन बन जाएगा, ठीक है, क्लियर है। I hope अच्छे से समझ में आया होगा ये वाला क्वेश्चन। अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।
देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहे हैं student noted the number of cars passing through a spot on a road for hundred period each of three minutes ठीक है? कुछ कुछ टाइम के लिए उसने नंबर ऑफ़ कार्स को नोट डाउन करा। तो देखो इनकी फ्रीक्वेंसी इधर है नंबर ऑफ़ कार्स ऊपर है। इसका तुम्हें मोड निकालना है। तो मैंने क्या करा बच्चों? मैंने ऐसे टेबल प्लॉट कर ली, ठीक है? नंबर ऑफ़ कार्स है इनकी फ्रीक्वेंसी अब बच्चों देखो मोड का जो फॉर्मूला होता है, वो क्या होता है? हर दफ़ा आपको लिखना है। ऐसा नहीं है कि आपने एक क्वेश्चन में लिख लिया तो अब आप अगली दफ़ा नहीं लिखोगे। इससे क्या होगा? प्रैक्टिस होगी। L plus F one minus F zero upon two into F one minus F zero minus F two into H ठीक है? एल क्या है? ये सारी वैल्यूज़ देखो बच्चों, अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कौन सी ट्वेंटी है। तो मेरी ये क्या हो जाएगी बच्चों? ये वाली this will be my modal class ठीक है? यहाँ पर ये हो जाएगा F one this is your F zero और अगला वाला एफ़ टू तो ये सबकी वैल्यू आ गई F zero F one F two L क्या होता है बच्चों? मॉडल क्लास की लोअर लिमिट एल हो जाएगा फोर्टी ठीक है? एच क्या होता है बच्चों? Upper limit minus lower limit fifty minus forty is ten आ गया सब कुछ? चलो अब इसमें हम वैल्यूज़ पुट करते हैं। Forty plus F one is twenty minus F zero is twelve divided by two into F one is twenty minus twelve minus eleven into what is your H H है तुम्हारे पास टेन ठीक है? ये हो जाएगा ऐसे ट्वेंटी माइनस ये हो जाएगा एट अपॉन ये हो जाएगा two into twenty is forty minus ये कितना हो जाएगा twenty three minus twelve minus eleven is twenty three right ठीक है? चलो एच कितना है तुम्हारे पास बच्चों? टेन ठीक है? चलो, ये देखो फोर्टी प्लस एट अपॉन ये कितना हो जाएगा? This will be seventeen into ten ठीक है? तो ये हो जाएगा eight zero are eighty upon seventeen ठीक है? चलो इसको डिवाइड करके देख लेते हैं सेवनटीन से हम एट्टी को तो ये हो जाएगा seventeen into four is sixty eight कितना बचा? टू और वन ठीक है? हम्म। देखो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट ठीक है? फोर वन ठीक है ठीक है, सही है। डेसिमल लगाओ, एक ज़ीरो ले लो नीचे, ठीक है? अब ये जाएगा तुम्हारा seven time seven seven ज़ार फोर्टी नाइन सेवन ज़ार सेवन इलेवन ठीक है? ये कितना बचेगा? वन ठीक है? ज़ीरो लगा दो, फिर ज़ीरो आ जाएगा। तो ये आपके पास आ जाएगा forty plus forty point seven zero ये हो जाएगा forty four point seven zero cars ठीक है क्लियर है? ये क्या आ गया बच्चों यहाँ पर तुम्हारे पास? इसका मोड आ गया। ठीक है क्लियर है? आई होप क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching BrainoSolutions.